जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होकर हटे हैं। मिजोरम और तेलंगाना को छोड़कर कांग्रेस तीन राज्यों मध्य प्रदेश, rajasthan और chhattisgarh में सरकार बनाने जा रही है। मध्य प्रदेश और rajasthan में पिछले पंद्रह वर्षों और पाँच वर्षों में कांग्रेस के बड़े नेताओं और कार्यकर्ताओं ने आशा से अधिक मेहनत कर इस चुनावी दंगल में फतेह पा ली है। लेकिन इस फतेह के बाद विधानसभा के नेता का चुनाव का दौर शुरू हो गया है कि विधायक दल का नेता कौन बनेगा। सभी कार्यकर्ता इतने उत्साहित हैं कि वह अपने अपने खेमे के नेता को विधायक दल का नेता और मुख्यमंत्री बनाने में लगे हुए हैं। rajasthan में युवा नेता सचिन पायलट और सीनियर नेता अशोक गहलोत के बीच असमंजस वाली स्थिति अभी भी बरकरार है। अभी ये साफ नहीं हो पाया कि उन दोनों में से मुख्यमंत्री पद का दावेदार कौन है। युवा वर्ग और अन्य वर्ग सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने के लिए मोहर लगाने की बात कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर गहलोत समर्थक गहलोत के नाम पर मोहर लगाने की बात कर रहे हैं। इसी तरह कमलनाथ का नाम आने पर सच सिंधिया समर्थक नाराज नजर आ रहे हैं। ऐसी असमंजस स्थिति से निपटने के लिए पार्टी आलाकमान Rahul Gandhi ने सभी को शांतिपूर्वक समझाने में लगे हुए हैं और बैठक के दौर पर दौर चल रहे हैं। ताज़ा खबर आने तक ये बताया जा रहा है कि रात्रि साढ़े आठ बजे फिर बैठक रखी गई है मध्य प्रदेश में। chhattisgarh में भी ऐसे ही दृश्य देखने को मिला है। पार्टी आलाकमान ये चाहते कि किसी को भी नाराज नहीं किया जाए। अभी देखिए आपने khabar ss की एक रिपोर्ट।